नमस्कार दोस्तों मैं बिनु जैस्वाल मेरे यूटीव चनल पर आपका स्वागत है तो आज बनाऊंगी मैं लाल मिर्च काचार जो मेरे दादी और मा की रेसिपी है और उनी से मैंने सीखा है और ये रेसिपी आपको और कहीं नहीं मिलेगी बिल्कुल ऑथेंटिक तरीके से लाल मिर्च काचार कैसे बनता है जो मैं आज आपको बताऊंगी तो चलिए मेरे साथ रेसिपी शुरू करते हैं तो ये देखिए मैंने मसाले तयार कर लिए हैं इस तरह से धुल करके साफ करके लिए लिए हैं सारे मसाले कटोरी से मैं इस तरह अंदादे से ही बनाती हूँ लेकिन आपके लिए मैं इसे तॉल कर भी बताऊंगी कि कितने ग्राम मसाले आप लेंगे तो आपके परफेक्ट एक किलो मिर्चे के अचार बनाने के लिए सही होंगे तो यह है मोटे वाले सौफ और मैंने कटोरी से लिया है और यह वजन में 60 ग्राम है तो इनको मैंने धुल करके लिया और यह लिया धनिया थोड़े देखने में जादा देखते हैं लेकिन यह वजन में 50 ग्राम है तो आप मसाले इतने ही कॉंटिटी में ले जितना मैं बता र लिया है यहाँ पर मेथी मेथी भी 30 ग्राम है और यहाँ लिया है मैंने मंग्रायल जिसे कलोंजी भी कहते हैं यह 20 ग्राम के करीब हैं और मैंने यहाँ पर लिया हींग यह 10 ग्राम है हींग हमारे अचार को भी सेफ रखते हैं और बहुत अच्छा सा टेस्ट भी देते हैं बे इतने मसाले में 200 ग्राम नमक बिल्कुल पर्फेक्ट आते हैं नमक थोड़ा ज्यादा डालते हैं कि अचार को हमारे प्रिजर्विटीव का काम करता है तो यह देखिए मिर्चियों को मैंने ले लिया है और यह थोड़े से हार्ड है अभी क्योंकि अभी यह फ्रेस हैं तो इस मैंने मसाला पहले ही तैयार कर रखा है और एक किलो मिर्च में कितना मसाला पड़ेगा उस हिसाब से मैं आपको बता करके बताओंगी ताकि आपको बनाने में आसानी हो तो मिर्चियों को हम इस तरह से भी काट करके बना सकते हैं अगर आपको सबय नहीं है तो मिर्चियों की डंडियों को इस तरह चाकू से काटे और इस तरह से चाकू की सहायता से इसके अंदर के पाट को हम निकाल लेंगे ये पाट निकालना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर ये नहीं निकलते हैं तो मिर्ची हमारे खराब हो जाती हैं तो इस तरह से बीज के पाट को निकाल करके और सारे बीजों को हम अलग करेंगे उससे पहले हम अपने मसाले त्यार कर लेते हैं तो धनिया को हम रोष्ट करेंगे low to medium flame पे और इसके color बदलने तक और अच्छी सी खुसबू आने तक हम मसालों को भूनेंगे तेजाश नहीं करेंगे और नहीं तो हमारे मसाले जल जाएंगे और टेस्ट खराब हो जाएगा तो इस तरह से धनिया भून गया है और सौफ को डाल करके भी हम अच्छी तरह से भूनेंगे तो सौफ भी हमारे भून गया है और एक बरतन में हम इसे निकालते जाएंगे फिर जीरा भूनेंगे और सारे मसालों को हम low to medium flame पे भूनेंगे और बहुत धैरी के साथ भूनेंगे ताकि हमारे मसालों का टेस्ट बिलकुल भी खराब ना हो तो इस तरह से भून करके सारे मसाले हम अलग रखते जाएंगे और ये देखिए मैं मेथी को भी भून रही हूं मेथी हमारे अच्छी तरह से भून चुकी है और इसको भी हम निकाल लेंगे उसे बरतन में और फिर हम भूनेंगे अपने अजवाइन को और इसे भी स्लो फ्लेन पर भूनेंगे क्योंकि थोड़ी बारीक होती है और जल्दी भून जाती है तो यह देखिए एक अच्छी सी खुसबू आ रही है मसालों में मंग्रेल को हम भूनेंगे लेकिन हम उन मसालों में नहीं मिलाएंगे इसे इसे अलग से रखेंगे क्योंकि इसे हमें पीशना बिल्कुल भी नहीं है इसे हमें खड़ा ही डालना है तो मसाले हम ठंडा कुछ इस तरह से और फिर जार में डाल करके इसका एक बारिक सा पेष्ट बनाएंगे जितना बारिक होथ से के उतना ही बनाए क्योंकि थोड़ा सा दरदरा यह पेष्ट रहता ही है मसाले भूनने पर तो अभी हम इसको पीश करके आपको दिखाते हैं कि कितना बारी की पीश गया है तो ये देखिए कुछ इस तरह से मसाले हमार तियार होते हैं और इसी तरह से मसाले परफेक्ट होते हैं सरसो को हम नहीं भूनेंगे और सरसो को हम डाल करके हींग के साथ एक बार mixer चलाएंगे, दरदरा करेंगे, क्योंकि हींग भी हमारी अच्छी तरह से मसालों में mix हो जाएं, तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना दरदरा मैंने किया है, बस इतना ही दरदरा आपको करना है सरसो को, और यह बहुत ही flavorful हो जाते हैं मसालों के अंदर गल क करके तो यह देखिए, इस तरह से सरसो रखेंगे और सरसो को भी हम इसी मसाले में mix करेंगे, और आप मिलाएंगे हम इसमें खटाई powder, तो खटाई powder में 50 ग्राम मिलाएं हूं इसमें, और 200 ग्राम नमक मिलाएं हूं, तो इतने मसाले आपके एकदम perfect हैं, एक किलो मिर्ची के इसमें कलोजी डाल दिया हमेने बीना पीसे ही और सर्सो का TEL और इसे मिक्स करेंगे हम हातों से क्योंकि चमत करेंगे हैं आचार के मसाले को और यह सालोग साल नहीं खराब होते हैं और टेष्ट करेंगे नमक को और मिर्च जदा ही रखेंगे थोड़ा सा और खटाएवे क्योंकि हमारे मिर्च में भरते हैं मसाले तो यह नमक उसे बचा कर रखता है सालों साल यह देखे, कुछ इस तरह से मुठी बन जा रही है, तिल हमारे पढ़ गए है, अच्छी तरह से तो यह मसाले तयार है और इसे आप यह टाइट कंटेनर में भर कर रख देंगे, तो आपके कई सालों तक यह मसाले खराब नहीं होने वाले हैं, इस तरह से मैं बनाती मर्ची अचार में कैसे भरेंगी है मसालों को वो ट्रिक मिंत्रीय आपको तो दूब लग गई है पूरे दिन भरकी में मर्चीई में और मैं इसी आपको कैसे भरनाहें यह बताती हूँ तो लिजोिए बढ़ पर। तो इसको मैंने छिल लिया है आपको कोई भी बुड़न इस्टिक मिले तो आप उसे ले सकती हैं तो दादी मा ऐसे ही बनाये करती थी अचार को इस तरह दबाती थी मिर्ची के तो यह जो है डंडिया इसकी इस तरह निकल जाती थी बाहर तो इस तरह से भरने से मसाले हमारे जबी नहीं गिरते हैं बीजों को निकाल लेंगे इस तरह से और सारे मिर्ची को मैं इस तरह से त्यार करके रख लूँगी फिर मैं आपको दिखाती हूं कि मिर्च कैसी तो यह देखिए मैंने दो तीन मिर्ची को इस तरह से निकाल करके आपको दिखा दिया है आप इसी त प्राप कर देता है और इसतरह से घते को फेकेंगे नहीं बीजों से बहुत अच्छा टेस्ट आता है मसाले में और उड़ी मिलाएंगे मिला कर को थोड़े मसाले मासाले थोड़े थोड़े घता करेंगे यही नुए अच्छी तरह से मिक्स हो mana और ड़हातुं के बीच में रखेंगे मिर्ची को और अंदर तक इसके मसालों को हम फिल करेंगे क्योंकि दादी मा ऐसे ही बनाया करती थी तो मुझे यही ट्रिक पता है और इस तरह से मिर्चियों को भर ले आप चाहे तो कई भी तरीके हैं बीचसरी मिर्च फाड करके उसके भर सकते हैं अंद मिर्चियों में बर जाते हैं तो जो बच्चे अभी नए नए बनाना शुरू करेंगे उनके लिए यह बढ़ जाता है बनाना तो आप इस तरह से बनासकते हैं तो इस तरह से मिर्चियों को हम अलग रखेंगे और हम मैं आ अगे दिखाती हूं चैश् Care prawd की करेंद को बना स सुखाएं तो मैं आपको दिखाते हूं कि जब इसके पानी ऊपर आ जाते हैं यह देखिए बूंद बूंद करके इस तरह पानी आ जाते हैं और थोड़ से यह सौफ्ट भी हो जाते हैं तो इस तरह से मैं रात बर ढखके रख दिया था और अब दिन की तेज धूप में मैं इ च्पंटनें का इस्टूर करें चीजों को तो में मिर्चियाँ सुख गई आपको दिखाते हूं किसी से दाग वाले निकल जाती है उनकाल निकाल देंगे और छोटे छोटे चोटोडो में हम इने काट लेंगे जिन बचियों को अभी मिर्ची बनाने कर頭वابीं थुक्षण पůन में हम इसे ट्रांसफर करेंगे और इससे चोटे चोटे काटेंगे और इसके बाद जो मसाले हमारे बचगाए unhappy ऑर共 nic 24 दिछाएंगे gap का टेल और मिस करेंगी नहीं खुराप होंगी यह तरीका भी Hazy है जो आने कर आनेम hiç अचले शेफ रहेंगे वह तरीका आपको बताती हूं किसी दूबरो देंगे ताकि इसके अंदर तक चला जाए और रुबरो करके मिर्चियों को हम इस तरह से जार में सेट करते जाएंगे नीचे ऊपर रखते हुए एक दूसरे के तो इस तरह से मैं सेट करके आपको दिखात हverständ हुम कि हमारे मिर्ची कैसे से्ट हो चुकी हैं और इसमें हम डाल देंगे उपर से यही शक्ड़ी ड्लगा देते हैं तो पानी रह जाएगा और चाल खराब हो जातेoup तो कपड़े को इस तरह से बान देने से इसका मौस्चर सुख जाता है और हमारे अचार भी धूप में रखने पे धोल मिट्टी से सेफ रहते हैं और बाकी जो इस तरह से मैंने काट के बनाया था उसको भी मैं जार की बर्नी में इस तरह डाल दूँगी हमेशा काट की बर्नी में ही अचार को रखे ताकि यह सेफ रहे तो इसमें तेल डालूँगी और इसको भी कपड़े से मैं इस तरह से बान दूँगी आपके लिए तो यह देखिए बन गए हैं लाल मीर्ज के अचार और यह बनकर बहुत ही तेस्टी तयार होते हैं और यह मैं बहुत सालों से बना तयार हुए हूँ तो इसका मुझे बहुत अनुभवर जो मैंने आपके साथ सेयर किया है इस्टेप बाई स्टेप तो से फालो क अचार से तो मैं इस पर धकन लगा करके टाइट रग दूंगी और यह कभी नहीं खराब होते हैं तो मैं तो जादो कॉंटिटी में बनाती हैं इसे और अभी मैंने आपको दिखाने के लिए थोड़ा सा बना करके आपको दिखाया है तो फॉलो जरूर करिए गाई इस रेस करिए और मेरे वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद